ओम सिरी गने शाय नमा दोश्तो एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हर दिख स्वागत है दोश्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चार मई गुरुवार के रासी फल्क के बारे में कि इहां दिन मकर रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपून जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग को से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नहीं नहीं वीडियो पहुंच सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज प्रकरती आपका भरपूर साथ दे रही है कोई लाबदायक और महत्पपूर्ण सवाचार मिलने से आप स्वैम को आत्मबल और भावनात्मक रूप से बहुत अधिक शशक्त महसूस करेंगे रुके हुए काम को पूरा करने के लिए आप पूरी महनत लगा दो आज का दिन आपके लिए बहुती लाबदायक दिन शाबित होने वाला है आज कोई महतपूर्ण समाचार आपको अवश्य मिलेगा आर्थिक समस्य हल होंगी रुके हुए किसी जमीन जायजाद सम्मंदित कारों में आपको सफलता मिलने के आज योग बन रहे हैं किसी पुराने मित्र से मुलाकात होने से मन बहुती प्रसन रहेगा आज सुक्षिवदाओं जैसी चीजों को खरीदारी में समय व्यत्तित होगा अपनी प्रतिबां और चमताओं को समझें इससे आपके व्यत्तित में और अधिक निखार आ जाएगा तथा समाज में आपकी छवी भी निखरेगी आज का दिन व्यस्तता पूर्ण रहेगा काम का बहुत अधिक बोज रहेगा परंतु सफलता मिलने से ठकान हावी नहीं होगी और उत्सा आपका बना हुआ रहेगा घर में महमानों के आगमन से मौज मस्ती में भी समय व्यत्तित होगा अपनी योजनाओं को सफल बनाने का आज का दिन बहुती उत्तम है काफी लंबे समय से चली आ रही किसी परिसानी से आज आपको मुक्ती मिलेगी जिससे आप आज खुद को तनाव मुक्त महसूस करेंगे और आर्थिक मामलों में भी थोस और महत्वपूर्ण निर्णे लाबदायक साबित होंगे दोस्तो समय की चाल आपके पक्ष में हैं इसका आप आज भरपूर उप्योग करें आपकी भैतर कार्य प्रणाली की वज़े से आप लोगों के शमक्ष प्रशंसा का पात्र रहेंगे परंतु कोई भी काम अथवा योजना की पहले रूप रे का अवश्य बना लें आपके लिए बहुत यच्छ रहेगा दोस्तो अने को प्रिकार की सफलता हैं आज आपको अवश्य प्राप्त होने वाली हैं दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तो अपने क्रोध वे जल्दवादी जैसे स्वभाव पर आप नियंतन रखें किसी संबंदी या पडोसी के साथ वाद विवाद जैसी इस्तिती उत्पन हो सकती हैं बहतर होगा कि अपने काम पर आप ध्यान दें दूसरों की फिजूल बातों को नजर अंदाज करें मन में कुछ अनहुनी होनी जैसी आसंका होने का आज बह रहेगा अपने श्वयबाव पर नियंत रखें क्योंकि कभी-कभी आपके क्रोध पूर्ण वानी दूसरों को आहत कर देती हैं साथी संबंदों में भी कटूता आ सकती हैं दोस्तों आयके संसादनों में कमी रहेगी परंतु खर्चे वर करार रहेंगे इसलिए अपने बजट के अनुशारी खर्च करें कुछ ऐस्वस्तता महसूस करेंगे लेकिन आपका कॉन्फिडेंस आपको एक्टिव बना कर रखना होगा दोस्तों साथी साथ दूसरों की वज़े से किसी प्रकार की धन हानी भी हो सकती है चचेरे भाई भेनों से अपने संबंदों को खराब ना होने दें इससे अकारण ही तनाव उत्पन हो सकता है कुछ प्रतिदूंदी जलन की भावना के कारण आपके लिए कुछ नकार अत्मक वातावरन उत्पन कर सकते हैं और किसी बात को लेकर कहा सुनी भी हो सकती है परन्तु जरासी सावधानी आपको परेसानियों से मुक्त रखेगी घर के बड़े बुजर्गों की अवहेलना बिलकुल ना करें कभी कभी लापरवाही और आलस की वज़े से आपके बंते कारों में रुकावट आ सकती है साथ ही अपने विचारों में भी लचीलापन रखें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेनी वाली है दोस्तो विवाहित जीवन में समान जश रहेगा मनोरंजन संबंदी कारों में समय व्यतित होने से परिवार में हास परिहास वे खुसी का माहुल रहेगा परिवारिक वातावरन आज सुखद बना हुआ रहेगा प्रेम संबंदों में भी प्रेगड ताएगी रोमांटिक माहूल रहेगा निकट संबंदियों के यहां डिनर पर जाने का भी प्रोग्राम आप बना सकते हैं काफी समय बाद घर से निकलना वे लोगों से मिलना जुलना खुसी और इस्फूर्ती प्रदान करेगा परिवारिक वातावरन खुसनुमा रहेगा घर के सभी सदस्ये एक दूसरे के साथ समय व्यतित करेंगे बहारी संबंदों से सावधान रहें इनसे मान हानी होनी की भी परिवार के व्यक्ति आपसे कुछ नाराजगी व्यक्त करेंगे नहीं दे पा रहे हैं इसलिए उनके लिए भी कुछ समय आप अवश्य निकालें विवाहित संबंदों में कुछ समय से चल रहे तनाव को साथ बैट कर सुल जाने में सफलता मिलेगी और घर का वातावरन उन्हें शुकद और मधूर हो जाएगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब का वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज वैवसाय में प्रोडेक्शन संबंदित कारों में कमी आने से तनाव रह सकता है परन्तु आपकी पेमेंट आने से आर्थिक इस्तिती मजबूत रहेगी इसलिए फिक्र करने की आवश्यक्ता नहीं है किसी उच्छ अधिकारी का शयोग आपके कारों में मन मुताविक सफलता प्रदान करेगा साथ ही कोई बड़ा ओर्डर भी मिलने की भी आज संभावना है सरकारी, शेवारत, व्यक्तियों के उपर काम का अधिक बोज आज पढ़ सकता है कारे छित्र में कोई भी निर्णे अकेले ना ले बलकी टीम वर्क बना कर काम करें इससे व्यवस्ता उत्तम बनी रहेगी आर्थिक मामलों पर किसी पर अधिक भरोसा ना करें और ना ही किसी प्रकार का समझोता करें दोस्तों व्यवसाय छेत्र में आपको अपनी महनत के अनुरूप बहतर परिणाम हासिल होंगे आज आपके भाग्य का आपको अधिक शयोग प्राप्थ होगा नोकरी पेशा व्यक्ती किशी सरकारी मामलों में फस सकते हैं सावधान रहें व्यवसाय के परिष्टितियां आज अनुकूल बनी रहेंगी अपना पूरा ध्यान बिजनिस पर केंदरित करें किसी बड़े अनुबंद के मिलने की आज संभव ना है व्यवसाय क गतिविदियों संबंदित योजनाएं किसी भी बहारी व्यक्ती से आप शेयर ना करें कोई इसका अनुचित उप्योग कर सकता है और ओर्डर संबंदित सभी कारों में पक्के बिलका आप उप्योग करें दोस्तो नौकरी करने वाले जातकों के लिए आज का दिन बहुती लाबदाएक दिन रहने वाला है दोस्तो नौकरी से संबंदित आज आपको बहुती अच्छी खुसकबरी आवस से प्राप्त होंगी जिससे आपको काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो गैस और ऐसे डिटी से आज परिशानी रहेगी खान पान में सैयम रखें वेवेस्तित दिन्चरिया रखने की आज आवस शक्ता है स्वास्त मौसम के बदलाव की वज़े से ठकान अनुबब और कमजोरी महसूस होगी अपना इम्यून सिस्टम स्टॉंग रखें जिहां दोस्तो अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश हुपाय क्या है दोस्तों आज आप इशनान आदी से निर्वत्र होने के बाद भगवान श्री हरी विष्णुजी के प्रतिमा के सामने एक घी का दीपक जलाएं साथ साथ आप वहीं बैटकर भगवान श्री सत्य अनारान की वरत कथा जरूर सुनें या पिर पढ़ें या दोस्तों ऐसा करने से भगवान श्री हरी विष्णुजी बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परेशाने चल जाएंगे दोस्तों भगवान श्री हरी विष्णुजी का सिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैस श्री हरी विष्णु अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद